हर कौम चाहती है हमारा पावर बल बढ़े, लेकिन वो बल बढ़ता है। मैं निवेदन करूंगा, जैसा स्वामी जी ने कहा, केवल संख्या से नहीं, क्वांटिटी के साथ हमारी क्वालिटी बढ़े, हमारे अंदर तालीम बढ़े, हमारे भीतर हुनर बढ़े। और जब तालीम और हुनर बढ़ेगा, इस देश ने तो भला डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को, फखरुद्दीन अली अहमद को, है, और हमारे मोहम्मद अंसारी जी को और अब्दुल कलाम आजाद को देश का पहला शिक्षा मंत्री बनाया है। संदेश साफ है, रास्ते चलिए, ये देश सर आंखों पे बिठाएगा। रास्ते नहीं चलोगे तो चाहे वो जैन समाज से क्यों ना है, उसको डर के रहना पड़ेगा। इसलिए मैं आपसे अपील करना चाहता हूं, आओ हम सब मिलकर के, देश किससे बनता है? मेरे गुरुदेव कहा करते थे, सुधरे व्यक्ति समाज व्यक्ति से राष्ट्र स्वयं सुधरेगा। जब व्यक्ति व्यक्ति का निर्माण होगा, जब इंसान इंसान का निर्माण होगा। और मेरे गुरुजी ने यह भी कहा, इंसान पहले इंसान, फिर हिन्दू या मुसलमान।
मैं अब दरख्वास्त करता हूं अपने दूसरे मेहमान जनाब acharya lokesh muni ji से, जो सदर हैं अहिंसा विश्व भारती के, हमारे दरमियान तशरीफ़ लाए हैं और जैन मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले हैं और उनके धर्म गुरुओं में हैं। हम इस्तकबाल करते हैं और गुजारिश करते हैं कि तशरीफ़ लाएं और अपने तास्सुरात से इस मजमे को मालामाल फरमाएं।
हिंदुस्तान, हिंदुस्तान, हिंदुस्तान। सर्वप्रथम मैं अपने अजीज भाई मदनी जी को इस बात के लिए साधुवाद देना चाहता हूं कि उन्होंने आजादी के अमृत महोत्सव वर्ष में, जिस समय हमारा भारत देश जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करने की ओर अग्रसर है, भारत की राजधानी के इस ऐतिहासिक रामलीला मैदान में भारत को जोड़ने के लिए, समरसता के लिए लाखों लोगों का एक सम्मेलन बुलाया है।
और इस सम्मेलन के अंदर मंच पर हमारे जुमे हमारे आयोजक संस्था जमात हिंद इस्लाम के साथ साथ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बुद्ध सभी धर्मों के नुमाइंदे एक साथ खड़े हैं और इसलिए खड़े हैं, जैसा मोदी जी ने परसों कहा कि ये देश जितना मोहन भागवत जी का है, ये देश जितना नरेंद्र मोदी जी का है, और जैसा अभी स्वामी चिदानंद जी ने कहा उतना ही देश ये हम सबका है। इसलिए मैं मोदी जी के स्वर में स्वर मिलाते हुए आपसे जवाब चाहूंगा, I love my India, I love my India, I love my India, I love my India. बंधुओं और बहनों, ये हमारा महान भारत देश जो अनेकता में एकता की बात करता है, सर्वधर्म सद्भाव इस देश का मूल मंत्र है। बहुलतावादी संस्कृति इस देश की खूबी है और सभी धर्मों के नुमाइंदों का यह कहना है, धर्म हमें जोड़ना सिखाता है, तोड़ना नहीं सिखाता है। धर्म के क्षेत्र में हिंसा, घृणा, भय और नफरत का कोई स्थान हो नहीं सकता है। मैं आज प्रातःकाल मदनी जी का स्टेटमेंट देश के प्रमुख अखबारों में मुख्य पत्र पर हेडलाइन के रूप में देख रहा था और उसके साथ साथ कुछ टिप्पणियां भी देख रहा था। आपने अपने भाई को भाई के घर बुलाया है, तो एक भाई होने के नाते मैं ये भी निवेदन करना चाहूंगा कि हर कौम चाहती है हमारा पावर बल बढ़े, लेकिन वो बल बढ़ता है। मैं निवेदन करूंगा, जैसा स्वामी जी ने कहा, केवल संख्या से नहीं, क्वांटिटी के साथ हमारी क्वालिटी बढ़े, हमारे अंदर तालीम बढ़े, हमारे भीतर हुनर बढ़े। और जब तालीम और हुनर बढ़ेगा, इस देश ने तो भला डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को, फखरुद्दीन अली अहमद को, है, और हमारे मोहम्मद अंसारी जी को और अब्दुल कलाम आजाद को देश का पहला शिक्षा मंत्री बनाया है। संदेश साफ है, रास्ते चलिए, ये देश सर आंखों पे बिठाएगा। रास्ते नहीं चलोगे तो चाहे वो जैन समाज से क्यों ना है, उसको डर के रहना पड़ेगा। इसलिए मैं आपसे अपील करना चाहता हूं, आओ हम सब मिलकर के, देश किससे बनता है? मेरे गुरुदेव कहा करते थे, सुधरे व्यक्ति समाज व्यक्ति से राष्ट्र स्वयं सुधरेगा। जब व्यक्ति व्यक्ति का निर्माण होगा, जब इंसान इंसान का निर्माण होगा। और मेरे गुरुजी ने यह भी कहा, इंसान पहले इंसान फिर हिन्दू या मुसलमान, इंसान पहले इंसान फिर हिन्दू या मुसलमान। और मदनी साहब, आपने ये मजमा जिस अवसर पर आयोजित किया है, मेरे बगल में हमारे आर्च बिशप साहब बैठे थे, परसों वैलेंटाइन डे मनाया जाएगा। कहा जा रहा है कि इस बार जो है गाय को हग करने को उस दिवस को उस दिवस को मनाए, किंतु उससे दो दिन पहले आज इंसान से इंसान को हग करने का यह सम्मेलन है, इंसान को इंसान से मिलाने का। तो आइए हम सब मिलकर के इस भारत को खुशहाल बनाने के लिए, भारत को समृद्ध बनाने के लिए, भारत की एकता और अखंडता मजबूत करने के लिए मैं आप सबको दावत देता हूं, आओ मिलकर बैठे आपस में बात करें, आओ मिलकर बैठे आपस में बात करें, चार कदम ही सही चलने का साथ करें। यूं तो दूरी से दूरी बढ़ती जाएगी, कभी तो हम खुद से खुद की मुलाकात करें। ये खुद से खुद की मुलाकात, ये खुद से खुदा की मुलाकात। और इसलिए आने वाले वैलेंटाइन डे पे आप गाय के साथ, गौ माता के साथ हग दिवस मनाइए। आज हम इंसान इंसान मिलकर के, और सभी धर्मों के रहनुमा यहाँ पर मौजूद हैं। मैं मदनी साहब को दावत देता हूँ, आप हमारे साथ आइए और हाथों में हाथ लेकर के पूरे भारत देश को यह संदेश दे दीजिए, हम एक हैं, हमको कोई बांट नहीं सकता, कोई नफरत हमको बांट नहीं सकती। ओम अरहम।